Hello guys, my name is Mahendra and welcome back to E Planet. आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं एक ऐसे of great place, इसे लिखा था francis bacon ने। एफ बी इसे आप शॉर्ट में याद कर सकते हैं। francis bacon ने लिखा था of great place. देखिए, francis bacon के तीन ऐसे का कलेक्शन पब्लिश हुआ था। सबसे पहला था फिफ्टीन नाइन्टी सेवन में, इसके बाद दूसरा आया सिक्सटीन ट्वेल्व में, इसके बाद तीसरा आया था सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव में। तो फिफ्टीन नाइन्टी सेवन में जो एसेज आए उसमें सिर्फ टेन ऐसे थे, सेकंड वाले में थर्टी एट थे और तीसरे वाले में थे फिफ्टी नाइन। और जो आज हम ऐसे ही पढ़ने वाले हैं of great place, of great place का पार्ट वन है ये वीडियो, ये सिक्सटीन ट्वेल्व में सबसे पहले पब्लिश हुआ था। तो देखिए, हम शुरू करते हैं लाइन से। ये ऐसे आपको काफ़ी कुछ सिखाता है। सबसे पहले हम आपको बता दूं, इसमें जो प्लेस जो वर्ड है, ये प्लेस कोई जगह के बारे में नहीं है, ये प्लेस का मतलब है एक पोजीशन, ठीक है। तो सबसे पहले हम पहली लाइन से शुरू करते हैं। Man in great place are thrice servants. तो आदमी, आदमी मतलब पूरी इंसानियत जो है वो सब एक महान जगह पर, महान जगह का मतलब है ग्रेट पोजीशन पर तीन चीज़ों के गुलाम होते हैं। सबसे पहला है सर्वेंट्स ऑफ the sovereign और स्टेट, ठीक है। तो सॉवरन मत और स्टेट यहाँ पर एक ही है क्योंकि बीच में और लगा है, या सॉवरन या स्टेट। तो सर्वेंट्स होते हैं वो सबसे पहले किसी स्टेट के एक गुलाम होते हैं। सर्वेंट्स ऑफ फेम, वो प्रसिद्धि के गुलाम होते हैं। एंड सर्वेंट्स ऑफ बिजनेस, या फिर वो किसी बिजनेस के गुलाम होते हैं, जो काम वो दिन भर कर रहे हैं उसको बोलेंगे बिजनेस, तो उसके गुलाम होते हैं। तो एक ग्रेट पोजीशन पर इंसान तीन चीज़ों का गुलाम होता है। या तो वो किसी क्षेत्र का गुलाम होता है, किसी स्टेट का गुलाम होता है, या फिर किसी फेम का गुलाम होता है, या फिर वो किसी बिजनेस का गुलाम होता है, जो भी वो कर रहा है। So as they have no freedom, क्योंकि उनके पास क्या नहीं होती है, उनके पास फ्रीडम बिल्कुल भी नहीं होती है। नीदर इन their persons, ना ही उनके व्यक्तित्व में, नॉर इन their actions, ना उनके कार्यों से, नॉर इन their times, और ना ही उनके समय को लेकर। उनके पास बिल्कुल भी आज़ादी नहीं होती है। अब देखिए आगे क्या बोलते हैं, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। It is a strange desire, ये कितनी स्ट्रेंज डिज़ायर है, मतलब कितनी अजीब इच्छा है। To seek power, to seek power मतलब पावर को खोजने की, and to lose liberty, liberty मतलब आज़ादी को खो देने की। तो एक लोगों की इच्छा होती है कि वो क्या करते हैं, वो पावर को खोजते हैं और उनकी आज़ादी क्या होती है उससे छिन जाती है, पावर मिलती ही। और to seek power over others, और ये भी उनकी इच्छा होती है कि वो दूसरों के ऊपर पावर का यूज करे। तीसरा है and to lose power over a man self, और वो क्या होता है, इसी पावर के चक्कर में खुद की जो फ्रीडम है उसको तो खो देते हैं, खुद की शक्ति को भी खो देते हैं। The rising unto place is laborious, तो जो ये राइजिंग होता है मतलब इस जगह तक पहुंचने के लिए जो हम प्रयास करने पड़ते हैं वो मजदूरी से भरे होते हैं, उसमें आपको बहुत सारी मजदूरी करनी पड़ती है। And by pains man come to greater pains, और इसी तरह से जो दर्द की वजह से उनको शुरू में जो मुश्किलों का सामना पड़ता है करना पड़ता है, उस वजह से वो ग्रेट पेन में आते हैं। सो, आगे है And it is sometimes and it is sometimes base, कभी कभी क्या बनता है, ये जो पेन है ये क्या बन जाता है, इनका इस चीज़ का परेशानियों का बेस बन जाता है। And by indignities man come to dignities, तो इंडिग्निटी का मतलब है जो अपमान होता है उनका अपने प्रयास के टाइम पर किसी भी समय, तो वो जो है धीरे धीरे क्या बनने लगता है, मैन कम टू डिग्निटीज़, वो धीरे धीरे डिग्निटी में आना शुरू हो जाता है। डिग्निटी का मतलब होता है शान और शौकत, है ना, गरिमा, तो उस चीज़ में पहुंचना शुरू हो जाता है। शुरू में आपको अपमान का सामना करना पड़ता है, फिर आपको डिग्निटी के लेवल पर आप पहुंच जाते हो। The standing is slippery, फिर भी क्या होता है, although you are in that position yet yet there is a problem that the standing is slippery. Okay, आप ज़्यादा समय तक उस जगह पर नहीं बने सक बन रह सकते, क्योंकि दूसरे भी चाहते हैं ना, they also want to get your position. So तब क्या करते हैं, बहुत सारे लोग आपकी टांग खींचने की कोशिश करते हैं। सो स्लिपरी वो जगह क्या हो जाती है, स्लिपरी हो जाती है। And the regress is either और डाउनफॉल, तो वापस लौटना, वहाँ से वापसी जो हो जाती है वो क्या होती है, डाउनफॉल। वो आपके लिए डाउनफॉल की तरह एक बात हो जाती है कि आपका पतन आ गया, अब आपका पतन सामने है। और एटलीस्ट एन इक्लिप्स, या इक्लिप्स का मतलब है ग्रहण लग जाता है, आप पे क्या लग जाता है, ग्रहण, मतलब अब आप पे कोई ध्यान नहीं दे रहा है। मतलब मान लो कि पहले आप बहुत फेमस थे, पर right now you are not you not much famous. Okay, अब चीज़ें काफ़ी चेंज हो गई है, इक्लिप्स हो गया आप पर। Okay, which is a melancholy thing. Melancholy मतलब ये काफ़ी उदासी भरी चीज़ है कि पहले आप एक अच्छी पोजीशन पे थे लेकिन वो पोजीशन स्लिपरी थी, ठीक है, उस जगह पर आप फिसल गई। फिसल गई कहने का मतलब है दूसरे दूस, आप दूसरे उस जगह पर है, आप उस जगह पर नहीं है, ठीक है, तो आपका डाउनफॉल हो जाएगा या तो आप इक्लिप्स वाली जगह पहुंच जाओगे और फिर आप मेलनकली फील करो, आप पूरे मेलनकलिक हो जाओगे, मतलब उदास हो जाओगे। अब यहाँ से देखिए एक लेटिन लाइन है, ये जो लेटिन लाइन है, ये जो लाइन है ये सिसेरो की लाइन है। सिसेरो जो एक रोमन फिलोसोफर थे, तो सिसेरो क्या कहते हैं, जब एक इंसान जो है वो पहले की तरह नहीं रहता है, जब वो पहले था जैसे उसके पास पावर थी, अब पावर उसके पास नहीं है, तो क्या होता है वो उसके पास जीने का कोई कारण ही नहीं बचता है। तो ये इस लाइन का मतलब है। नहीं, retirement can not when they would, ठीक है, तो यहाँ पर मतलब है नहीं, रिटायरमेंट जो है, जो आप सब कामों से रिटायर हो चुके हैं, can not when they would, ठीक है, तो जब उन्हें जब उनको पास मौका होता है रिटायर होने का, जब वो चाहते भी हैं तब वो रिटायर नहीं कर पाते हैं, because there because there are many things around around them, तो उस वजह से वो नहीं कर पाते हैं। नीदर will they, और ना ही अब वो करेंगे, क्योंकि when it were reason, अब क्या उनके पास कारण है, अब जब कारण होते हैं तब भी वो रिटायरमेंट नहीं लेना चाहते चीज़ों को लेकर, क्योंकि अब क्या होता है वो उस पावर को पावर का यूटिलाइजेशन करना चाहते हैं, उस पर बने रहना चाहते हैं। But are impatience of privateness, ठीक है, क्योंकि वो आप प्राइवेटनेस के बारे में बातें भी नहीं करते, ठीक है, तो अब वो उस पावर की ही सत्ता को छोड़ना ही नहीं चाहते। इस तरह से आप इसको आ, समझ सकते हैं। इवन इन एज, मतलब कि एज होने पर भी या सिकनेस आने पर भी, which require the shadow, जिसमें उनको गायब होने की ज़रूरत है या फिर उनको केयरिंग की ज़रूरत है, उस समय भी लाइक ओल्ड टाउन्समैन, वो एक ओल्ड टाउन्समैन की तरह that will be still sitting at their street door, जो कि अपने स्ट्रीट डोर पर, गली में स्ट्रीट डोर पर पड़ा हो या बैठे हो, उसकी तरह होते हैं। Though thereby they offer age to scorn, ये स्क्रॉन है actually, S C O R N, तो वो क्या करते हैं, अपनी जो उम्र है उसको हंसी के लिए यूज़ करते हैं कि दूसरे आते हैं उनके ऊपर हंसते हैं, लेकिन तब भी वो उस जगह पर बैठे रहते हैं। वो ऑफर करते हैं, वो ऑफर क्या कर रहे हैं कि आओ मेरी एज का मजाक उड़ाओ, इस तरह की बातें हैं। तो वो तब भी इस चीज़ को ऑफर करते हैं, ठीक है, तब भी, लेकिन वो वहाँ से पावर को छोड़ते बिल्कुल भी नहीं है। सर्टेनली निश्चित रूप से great persons had need not need to borrow other other man's opinion. तो निश्चित रूप से जो महान व्यक्ति होते हैं इस तरह के, उनको क्या चाहिए होती है, उनको बोरो करना, उनको उधार लेनी पड़ती है दूसरों की ओपिनियन को। किस लिए लेना पड़ता है दूसरे का opinion? To think themselves happy, अपने आप को खुश रखने के लिए। वो ये चाहते हैं कि अगर दूसरे उनके बारे में कुछ कहेंगे तब वो खुश होते हैं। For if they जज by their own feeling, क्योंकि अगर वो खुद को खुद की फीलिंग से जज करेंगे, they can not find it, तो वो बिल्कुल भी उन्हें हैप्पीनेस बिल्कुल भी नहीं मिलती है। But if they think but if they think with themselves, लेकिन अगर वो खुद के बारे में सोचते हैं, what other men think of them and that other men would fain be as they are, then they are happy as it were by report. तो यहाँ से इस लाइन का मतलब है कि रिपोर्ट की, जो उनको रिपोर्ट की जाती है, यानी कि दूसरे लोग जो उनके बारे में बोलते हैं, अगर दूसरे लोग उनके बारे में ऐसा बोलते हैं कि आपकी पोजीशन में आकर हम भी काफ़ी खुश होते, जैसे इसमें लिखा है कि that other man would fain be as they are, जैसे कि अभी वो हैं, मान लो एक ग्रेट पोजीशन में है और दूसरे उनसे कह रहे हैं कि आपकी पोजीशन में आने के बाद हम भी इतना ही अच्छा महसूस करते, इतना प्रसन्न महसूस करते, तो ये एक तरह की ईर्ष्या होती है, इससे वो लोग खुश होते हैं, इससे वो लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं कि दूसरे उनकी जगह पर आना चाहते हैं। When perhaps they find the contrary within, और शायद शायद क्या होता है कि उनकी जो अंदर चीज़ें चल रही हैं उसमें चीज़ें विपरीत हो, कॉन्ट्ररी मतलब काफ़ी चीज़ें विपरीत हो, जैसा वो सोच रहे हैं वैसा ना हो। For they are the first that find their own griefs, क्योंकि ये वो लोग वे लोग होते हैं जो सबसे पहले क्या कहते हैं, ग्रीफ को ढूंढते हैं। ओन ग्रीफ का मतलब है कि अगर किसी ने उनके लिए कुछ गलत किया या उनका कहीं गलत हो रहा है तो उस चीज़ को पहले देखते हैं। Though they be the last, और वो लास्ट होते हैं that find their own faults, जो अपनी गलतियाँ बाद में देखते हैं। अपनी गलतियाँ तो वो बाद में देखते हैं, लेकिन ओन ग्रीफ्स वो पहले देख लेते हैं। Certainly man in great fortunes are strangers to themselves, और जो ग्रेट फॉर्चून के लोग होते हैं उन लोगों के लिए स्ट्रेंजर होते हैं, अजनबी की तरह होते हैं, उन पर वो ध्यान नहीं देते। And while they are in the puzzle of business, और जब वो अपने बिजनेस के जो इनके काम होते हैं उन पर उलझे हुए होते हैं, पजल मतलब उलझे हुए होते हैं, they have no time to tend their health either of body or mind. उस समय वो अपनी हेल्थ पर भी ध्यान नहीं देते, चाहे वो बॉडी से रिलेटेड हो या फिर वो माइंड से रिलेटेड हो। ठीक है, तो आगे कहते हैं, let me scroll it. आगे फिर से एक ये देखिए लेटिन लाइन है, ये जो लाइन है ये सेनेका की लाइन है और एक रोमन फिलोसफर थे सेनेका, उनकी लाइन है। तो ये जो लाइन है इसमें क्या कहा गया है, ये पूरी जो लिखा गया सेंटेंस ये लेटिन में लिखा गया है। इसमें लिखा है कि जो इंसान होते हैं वो आ, मरने के बाद ऐसा लगता है कि काफ़ी लोग उनके बारे में जानना जानते हैं या वो काफ़ी लोगों के बारे में जानते हैं, लेकिन वो खुद के बारे में नहीं जानते। तो ये कितना एक तरह का स्ट्रेंज थिंग है, कितना दुर्भाग्य से भरी बात है कि दूसरों के बारे में तो बहुत कुछ जानते हैं या दूसरे उनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन वो खुद के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते।
सो, आगे बढ़ते हैं। In place there is a licence to do good और एन इविल। ओके, तो कुछ जगहों पर क्या होता है, एक लाइसेंस सा होता है अच्छी अच्छी चीज़ें करने का और बुरी चीज़ें करने का। Where of the latter is the curse, और जो एविल चीज़ें होती है वो क्या होती है, कर्स की तरह होती है, श्राप की तरह होती है। For an evil the best condition is not to win. ठीक है, तो जो बुराई में होता है कि बेस्ट कंडीशन है कि आप ना जीतो, इसमें आपको बिल्कुल भी नहीं जीतना इस तरह की condition. The second not to can, और ना ही आप जीत सकते हो। जब आप दूसरों के लिए बुरा चाहते हो तो खुद के लिए भी बुरा हो जाता है। But power to do good, लेकिन अच्छा करने की जो इच्छा होती है is the true and lawful end of aspiring. ठीक है, तो जब आप अच्छा करने की सोचते हो, एक इस तरह की पावर होती है, जब आपके पास पावर है, आप दूसरों के लिए अच्छा करने की सोच रहे हो तो वो एक अच्छा है, ट्रू है और लॉफुल है एंड ऑफ एस्पायरिंग। आपकी जो आकांक्षा होती है उसकी उसका एंड हो जाता है। ठीक है, एंडनेस हो जाती है जब आप अच्छा करने की सोचते हो। फॉर गुड थॉट्स, मतलब अच्छे विचारों के लिए, दो गॉड एक्सेप्ट देम, जैसे जिन्हें गॉड क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। ठीक है, ये टुवर्ड्स मैन मैन ये towards man are little better than good dreams, ये अच्छे सपनों से और भी अच्छे होते हैं। मतलब अगर आप अच्छा करते हो, अच्छे विचार रखते हो, तो अच्छे सपनों से अच्छा क्या है, अच्छे विचार रखना, उनके तरफ काम करना। Except they be put in act, तो जब आप उनको क्या करते हो, एक्ट मतलब एक्शन में लाते हो, अपने अच्छे कामों को आप अच्छे एक्शन में लाते हो, तो वो क्या होता है, वो गॉड भी उन्हें एक्सेप्ट करता है। जबकि गॉड ये गुड ड्रीम्स से अच्छे होते हैं, गुड ड्रीम्स से बेटर है। And that can not be, और ये नहीं भी हो सकता है without power and place as the vantage. देखिए पावर एंड प्लेस के बिना अगर आप अच्छा काम करना भी चाहते हैं तो वो कई कई बार रुक जाते हैं, क्योंकि आपके हाथ में पावर ही नहीं होती है अच्छा करने के लिए। या प्लेस का मतलब है कि आप उस जगह पर होते ही नहीं हो। एज the vantage मतलब सहूलियत, वांटेज मतलब क्या होता है कि आपकी सहूलियत में चीज़ें नहीं है, आप जो काम करना चाहते हो आपके हाथ में ना उसकी पावर है और ना उतने संसाधन है जो आप उतना वो अच्छा काम कर कर सको। And commanding ground, commanding ground मतलब है जिसमें आप इसे कमांड करोगे, ऐसे ग्राउंड में भी आप ऐसे फील्ड पर भी नहीं है। मेरिट एंड गुड वर्क्स, जो मेरिट्स होते हैं गुड वर्क्स होते हैं, is the end of man's motion. वो क्या होता है, मैंस के मोशन का, यानी कि अगर इंसान कितनी भी काम करता है, जो आपकी गुड वर्क्स लास्ट में क्या करते हैं, वहाँ उनको एंड कर देते हैं। आप अच्छे काम करने में लगे हो तो ये जो मेरिट्स हैं आपके, गुड वर्क्स हैं, ये अच्छे कामों में ख़त्म हो जाते हैं। And the conscience conscience of the same is accomplishment of man's rest. ठीक है, और कॉन्शियसनेस जो है, आप इस चीज़ पर आप जागरूक रहते हैं, इस चीज़ को लेकर ध्यान लगाए रखते हैं, तो आपकी अकम्प्लिशमेंट है, अकम्प्लिशमेंट है ऑफ मैंस रेस्ट। ये मैंस रेस्ट बाद में गॉड रेस्ट की तरह हो जाती है, गॉड जब आराम करते हैं तो उसी की तरह हो जाती है। और if a man can be partaker of God's theatre, तो ये क्या है, अगर जो इंसान फॉर जो मैन होता है वो आदमी है, वो क्या है, can be partaker of God's theatre, वो भगवान के थिएटर का क्या बनता है, भाग। ये जो पार्टिकर का मतलब क्या है, भागीदारी, जो जो गॉड है उनका जो थिएटर है यानी कि वर्ल्ड जो है, पूरी दुनिया जो है, तो उसका एक भागी बन जाता है, उसका भागीदार बन जाता है। He shall likewise be partaker of God's rest. तो अगर वो अपने काम अच्छे से करता है, गुड डीड्स रखता है, तो ज़रूर वो गॉड के जो रेस्ट का टाइम है उसका भी पार्टेकर होगा। पार्टेकर मतलब उसका भी भागीदार बनेगा। ये अब देखिए, ये जो लाइन है ये बाइबल की लाइन है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमको बाइबल की लाइन मिलती है। इसमें सिंपल सा कहा गया कि जो भगवान है उन्होंने छः दिन छः दिन काम किया, अपने क्रिएशन पर काम किया छः दिन, और फिर सातवें दिन उन्होंने रेस्ट लिया। सातवें दिन क्या किया, रेस्ट लिया। तो सेम यही चीज़ इसमें कही गई कही गई कि अगर अपने गुड डीड्स आप करते रहते हो, छः दिन आपने गुड डीड्स करे, तो सातवें दिन जो भगवान आराम करते हैं तो उसी की तरह आप भी आराम कर सकते हो। क्योंकि आप इसमें लिखा है ना, ऊपर लिखा है कि he shall likewise be, यहाँ लिखा है he shall likewise be partaker of God's rest, ठीक है। तो जब भगवान आराम करते हैं, गॉड आराम करते हैं, तब आप भी आराम कर सकते हो। मतलब कि आप अपनी एज, अपने अपने काम किया जितने भी करते थे, आपका बुढ़ापा आया, आप एक उम्र में पहुंच गए, उस समय आपके काम नहीं कर सकते हो, तो आप उस समय आराम कर सकते हो, क्योंकि आपने ज़िंदगी भर काम ही काम किया है। तो and then the Sabbath, Sabbath मतलब आपको छुट्टियों का टाइम है, आप आराम करने का समय है। In the discharge of thy place set before thee and the best examples, ठीक है। तो इस समय जब आप इस जगह पर पहुंचे होते हो, इस ये जगह बनी हुई है, तो इस समय आप कुछ लोगों का एग्जाम्पल सेट कर सकते हो। For imitation is the globe of percepts. तो इमिटेशन जो है वो ग्लोब, ग्लोब मतलब दुनिया में सभी लोग इमिटेशन ही करते हैं, एक तरह की चेन जैसी बन रही है। एंड आफ्टर अ टाइम, और कुछ समय बाद, set before thee thine own example. तो शुरू शुरू में तो आप क्या करो, दूसरों का एग्जाम्पल सेट करो, लेकिन बाद में एंड आफ्टर अ टाइम, एक समय के बाद, set before thee thine own example, आप खुद का एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं। And examine thyself strictly, और खुद को आप एग्जामिन कर सकते हैं। Whether thou didst not best at first, कि क्या आप पहले इतने अच्छे नहीं थे जितने आप अभी हो। Neglect not also the examples, उन्हें भी आप नज़रअंदाज ना करें, of those that have carried themselves ill. तो उन लोगों को जिनका आप एग्जाम्पल सेट कर रहे हो, खुद का या दूसरों का, उस चीज़ को इग्नोर ना करें। जो जो लोग इल मतलब यहाँ पर है कि जो लोग अपनी चीज़ों में फेल हो गए, अपने कामों के दौरान फेल हो गए, उनको आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। In the same place not to set off thyself by taxing their memory, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब है कि उन लोगों को तो आप इग्नोर ना करें जो जो लोग अपने काम में फेल हो गए थे, इन लोगों को अपने एग्जाम्पल लिया है, और उनके ऊपर टैक्सिंग ना करें। मतलब कहने का है कि उन लोगों से, उन लोगों के बारे में ऐसा ना सोचे कि ये तो फेल हो गई और मैं तो उनसे बेटर हूँ, इस तरह की बातें ना सोचे, क्योंकि आपको सीखना है उनकी गलतियों से, जो आपको नहीं करनी है, आपको उन गलतियों को रिपीट नहीं करना है जो पास्ट में आ, कुछ राइटर्स या कुछ साइंटिस्ट जो लोग कर चुके हैं, उसको आपको उसको गलतियों को नहीं करना, उनसे इस पर ध्यान देना है। But to direct thyself what to avoid. What to avoid का मतलब यही है जो जो पिछले राइटर्स या साइंटिस्ट जो भी गलतियाँ कर चुके हैं, आप उनके बारे में पढ़कर उन गलतियों को रिपीट बिल्कुल भी ना करें, तो और और अपने आप को उनसे बेटर भी ना समझे। तो यहाँ वीडियो का पार्ट वन एंड होता है। सो I hope आपको ये वीडियो का पार्ट वन पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप स्क्रीन पर दिख रही बाकी वीडियोस भी जरूर देखिएगा, और पार्ट टू में जल्दी इसका अपलोड करूँगा। So thanks for watching this video.